तो पार्ट एटीन की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ पिछला पार्ट खत्म हुआ था। इनके इलाज का नया तरीका मिल गया था, जो कि हिनवू की वजह से ही पॉसिबल हुआ था। हेन तो उससे बहुत ज्यादा खुश होती है और उसे खुश देखकर हिनवू भी खुश होता है। इधर यूनसोंग उस टेक शॉप में पहुंच जाता है जहाँ वो उस बंदे से फुटेज ले लेता है। होंग फैमिली एक रिसोर्ट में आई हुई थी जहाँ ग्रेस तो दहाई पे गुस्सा करती है, क्योंकि अगर हिनवू अब्रॉड नहीं गया होता तो अब तक दहाई पकड़ी गई होती। तो यहाँ हमें एक और बात समझ आती है कि ये दोनों ही यूनसोंग के प्लान में बहुत सालों से साथ है और यूनसोंग का प्लान है क्वींस ग्रुप को हासिल करना, जिसमें इन दोनों का भी हिस्सा होगा। तो होंग फैमिली को इस रिसोर्ट में लाना यूनसोंग के ही प्लान का हिस्सा था।
ना
तो यहाँ पे बटलर ग्रेस है इनकी मॉम को भड़का देती है।
है।
मिस्टर सुचोल के इतने बड़े प्रोजेक्ट को यूनवू के कहने पर ही रोक दिया गया है। यूनवू तो जानबूझकर मिस्टर सुचोल को सक्सेसफुल नहीं होने देना चाहते। इवन वो इन्हें यह भी बता देती है कि यूनवू को हेइन के विल के बारे में पता चल चुका है कि उसे हेइन के प्रॉपर्टीज एंड पैसों में से कुछ नहीं मिलेगा, इसीलिए वो क्वींस ग्रुप के काम में गड़बड़ी कर रहा है और जानबूझकर मिस्टर सुचोल के प्रोजेक्ट में गलतियां निकाल रहा है। जो सुन हेइन की मॉम को तो और ज्यादा गुस्सा आता है। इधर सुचोल ग्रैंडपा को मनाने में लगा हुआ था, पर ग्रैंडपा तो उसकी बात ही नहीं मानते। अब सुचोल कैसे गिड़गिड़ाता हुआ देखकर दाहाई को बहुत चिढ़ होती है। तो उसे देख मन में कहती कि अब भी उतना ही बुद्धू है जितना बचपन में था। इससे फ्लैशबैक आता है तेईस साल पहले का, जब पूरी होंग फैमिली ऑर्फनेज के बच्चों से मिलने आई थी। तब जो लड़की यूनसोंग के साथ चेयरमैन के स्पीच को ध्यान से सुन रही थी, वो लड़की और कोई नहीं बल्कि दहाई थी। और तभी से उसकी नजर थी सुचोल पर। सुचोल बचपन से ही बहुत भोला था। तो हेइन और सुचोल को उनके पेरेंट्स कुछ टाइम के लिए बच्चों के साथ खेलने के लिए छोड़कर गए थे। तब यूनसोंग सुचोल को बुली करने लगा था। वो जानबूझकर फुटबॉल से सुचोल के सर पे मारने लगता है। उसे दूसरी बॉल से मारने जा ही रहा था, पर हेइन उसे देख लेती है तो वो बॉल को कैच कर लेती है और यूनसोंग को डांटने लग जाती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसी भी मेरे भाई को मारने की। यूनसोंग उसका नाम पूछता है तो हेइन अपना नाम बताती है। फिर यूनसोंग तो यहाँ से चुपचाप चला जाता है। हेइन सुचोल को छोटे बच्चों की तरह रोने से मना करती है। वो रोना बंद ही नहीं करता तो हेइन चिढ़कर चली जाती है। ताहा जो कब से उसे घूरे जा रही थी, हेइन के जाने के बाद वो उसके पास आती है, पूछती है कि क्या तुम चेयरमैन के ग्रैंडसन हो।
और है।
सुचोल हाँ कहता है। दाई पूछती है क्या तुम अपने पेरेंट्स के इकलौते बेटे हो। सुचोल बताता है कि मेरा एक बड़ा भाई था, पर वो अब इस दुनिया में नहीं है। दाई कहती फिर तो तुम इकलौते बेटे हो। ये बोलकर उसके आंसू पोंछती है। दाई जो उससे पाँच साल बड़ी थी उसे कहती कि हम लोग बड़े होकर शादी कर लेंगे। सुचोल कहता है मुझे तुमसे शादी नहीं करनी। ये कहकर वो भाग जाता है। इससे हमें समझ आता है कि दाहाई और यूनसोंग बचपन से ही क्वींस फैमिली के पीछे पड़े थे। ब्रेकफास्ट करते टाइम आंटी सुचोल के बेटे को देखकर कहती है कि हमारा गोनू कितना हैंडसम है, लगता नहीं ये सुचोल पे गया है, क्या इसका डीएनए टेस्ट करवाया था? बटलर कहती है हाँ, बच्चे के पैदा होने के बाद ही, जिसमें 99.99% मैच आया था। अभी ये सुनकर सुचोल को बहुत गुस्सा आता है तो वो सबके सामने कह देता है कि मेरी वाइफ और मेरे बच्चे के खिलाफ मैं कुछ नहीं सुनूंगा। फिर वो दाहाई और गोनू को लेकर चला जाता है, जहाँ वो दाहाई से कहता है कि मुझे पता है कि मैं इस फैमिली का सबसे वीक मेंबर हूँ, इसलिए तुम्हें ये सब सुनना पड़ रहा है, पर मैं बहुत मेहनत करूंगा और इस प्रोजेक्ट के साथ एक बड़ा मुकाम हासिल करूंगा, फिर हमें कोई कुछ नहीं बोल सकेगा। ट्रस्ट में मैं तुम्हारे लिए और हमारे गोनू के लिए एक अच्छा हस्बैंड और डैड बन के दिखाऊंगा। इधर योंगदुरी विलेज तो बहुत ज्यादा फेमस हो गया था। इनके यहाँ आने का वीडियो वायरल होने के बाद से अचानक से बहुत सारे लोग गाँव में फोटोज खिंचाने पहुंच गए थे। गाँव में तो सभी लोग पोस्टर छपवा देते हैं, हर शॉप के बाहर हेन के नाम का पोस्टर होता है। यहाँ का खाना हेन ने खाया था, यहाँ का फ्रूट हेन ने खाया था, हेन हमारे शॉप में आई थी। यहाँ के सारे लोगों ने ये सारे पोस्टर छपवा दिए थे। इससे मिस्टर बेक को तो बहुत ज्यादा प्राउड होता है कि उनकी डॉटर इन लॉ की वजह से उनका गाँव फेमस हो गया, लेकिन इन सबके साथ उनका ओपोनेंट भी फेमस हो गया था, क्योंकि उसने हेन को एप्पल्स खिलाए थे, इस वजह से वो भी वीडियो में आ गया था और इस वजह से उसके एप्पल्स भी बहुत ज्यादा फेमस हो गए थे, क्योंकि शहर से भी उसे ऑर्डर्स आ रहे थे। अल्टीमेटली वो और उसके एप्पल्स फेमस हो गए थे, जिस वजह से मिस्टर बेक, मिस ऑन एंड ह्यून सारे परेशान थे, क्योंकि उन्होंने हेन को नाशपाती नहीं खिलाया था। अगर खिलाते तो नाशपाती भी फ़ेमस हो जाती। इधर हेइन और हिनवू एक रेलवे स्टेशन में होते हैं, जहाँ एक लड़की आकर हिनवू को हाई कहती है। हिनवू भी उसे देखकर स्माइल कर रहा था, जो देख हेइन उसे कोरियन में कहती है कि चुपचाप यहाँ से निकल, इसकी शादी हो चुकी है। वो लड़की जाने लगती है, पर हिनवू तो अभी भी उसे देखकर स्माइल कर रहा था। तो हेइन उसे घूरने लगती है। तो हिनवू उसे कहता है कि यहाँ के लोग कितने फ्रेंडली है ना, सामने से हाय हेलो कहने आ जाते हैं। हेइन कहती है हाँ तुम तो ज़रूर लड़कियों में बहुत पॉपुलर रहे होगे, लाइक तुम्हारे हाई स्कूल के टाइम में तुम्हारे प्रिंसिपल की बेटी, वो तो तुम्हारे प्यार में पागल थी, तुम्हें लव लेटर्स लिखती थी। हिनवू कहता है तुम्हें सोयोंग के बारे में कैसे पता? हेइन कहती तो उसका नाम सोयोंग था, मैंने सुना वो काफी खूबसूरत थी। हिनवू तो ब्लश करते हुए उसे बताने लगता है कि हाँ वो थोड़ी क्यूट सी थी। हेइन कहती है अच्छा तो वही तुम्हारी फ़र्स्ट लव थी। वो कहता नहीं तो वो मेरा पहला प्यार नहीं थी। हेइन तो इतनी जेलिस थी, कहती है कि तुम्हारी फैमिली एक दूसरे को बचपन से जानती थी, यानी तुम दोनों की शादी पक्की थी। हिनवू कहता है क्या बकवास कर रही हो, ऐसे थोड़ी ना होता है, हमने कभी साथ में खाना तक नहीं खाया था, कभी मैंने उसके लिए कुछ स्पेशल किया, तो कहाँ से वो मेरी फ़र्स्ट लव होगी। हेइन कहती है प्यार के लिए कभी कुछ भी करना जरूरी नहीं है, तुम उसे दूर से देखकर ही बहुत खुश होगे, हर वक्त उसके बारे में ही सोचोगे, उसे एक और बार देखने के लिए तुम उसके सामने से एक और बार गुजरोगे। अगर तुमने पहली बार ऐसा कुछ किसी के लिए किया यानी वो तुम्हारा पहला प्यार है। हिनवू पूछता है कि तुम्हें इन सब के बारे में कैसे पता, क्या तुम्हें प्यार का एक्सपीरियंस है? तुम उसे दूर से देखकर खुश हुई थी, उसके बारे में हर टाइम सोचती थी, इवन उसे एक और बार देखने के लिए तुम वापस से उसी रास्ते घूम कर आई थी। हेइन कहती है हाँ ये सब सच है। तो अब ये सुनकर हिनवू जेलस होता है, तो उससे पूछता है कि अच्छा तो बताओ वो कौन था। हेइन कहती था कोई बस में। हिनवू पूछता है वो कौन था। हेइन कहती कि हर लड़की को कभी ना कभी किसी से प्यार तो होता ही है, इसी तरह मुझे भी हुआ था। हिनवू तो उसके बारे में ही पूछने ही लग जाता है, पर हेइन उसे नहीं बताती। इधर हेइन के घर पे कोई नहीं था, इसका फायदा उठाकर बटलर कैमराज को ठीक करने के बहाने कुछ इलेक्ट्रिशियंस को बुलाती है, जिनसे वो हिनवू के लॉकर्स को खुलवा लेती है, जहाँ उसे डिवोर्स पेपर मिल जाता है। इस पे हिनवू ने साइन करके हेइन को देने गया था। ये देखकर बटलर तो बड़ी खुश होती है कि अब वो लोग इसका यूज करके कुछ तो बड़ा प्लान कर रहे थे। सबसे पहले वो तो अपने यहाँ आने के फुटेजेस को मिटा देती है। इधर हिनवू और हेइन तीन साल पहले अपने हनीमून पे जब आए थे, तब यहाँ उन्होंने ब्रिज पर एक लॉक लगाया था, जिसे वो लोग ढूँढने की कोशिश करते हैं पर उन्हें नहीं मिलता। तो वो लोग शहर घूमने निकल पड़ते हैं, मस्ती से पूरा दिन एंजॉय करते हैं। एक बंदा कुछ लकी पत्ते बेच रहा था, हेइन को इन सब पे बिलीव तो नहीं था, पर वो उससे एक पत्ता खरीद लेती है क्योंकि उसे इस ट्रीटमेंट में लक की बहुत जरूरत थी। इसके बाद हिनवू हेइन को लेकर मेडिकल सेंटर आता है, जहाँ नर्स हेइन को ऑपरेशन रूम की ओर ले जाने लगती है। तभी हेइन को एक बच्चा दौड़ता हुआ दिखाई देता है, तो हेइन उसके पीछे पीछे भागते हुए चली जाती है। भागते हुए वो हॉस्पिटल से बाहर निकल जाती है। वो बच्चा एक जगह आकर रुक जाता है, पीछे मुड़ने लगता है। तभी सीन कट होता है। नर्स हिनवू को आकर बताती कि हेइन अचानक से कहीं चली गई है। सीसीटीवी में देखा तो वो हॉस्पिटल से बाहर निकल गई थी। जो सुन हिनवू तुरंत उसे ढूँढने के लिए भागकर बाहर आता है। बाहर निकलकर वो हेइन को एक घंटे तक ढूंढता है, पर उसे हेइन कहीं नहीं मिलती। अचानक वो रोड के सामने बहुत भीड़ देखता है, जहाँ एक लड़की जो उसी हॉस्पिटल का ड्रेस पहनी हुई थी वो बेहोश हो गई थी। हिनवू को उसका हाथ दिखता है तो वो डरते हुए उसके पास आता है, लेकिन वो कोई और लड़की थी। हिनवू को तो हेइन की बहुत ज्यादा फिक्र हो रही थी, पर तभी हेइन उसके सामने आ जाती है तो हिनवू उसे गले लगा लेता है। हेइन फिर से हेलुसिनेशन में चली गई थी, इसीलिए उसे पता ही नहीं चला कि वो कहाँ चली गई थी। वो हिनवू को बताती कि मुझे बस कोई दिखा था। तो जिस बच्चे को हेइन ने अपने हेलुसिनेशन में देखा था वो हेइन का बड़ा भाई सुआन था, जिसकी मौत तेईस साल पहले हुई थी। इनकी फैमिली समर वेकेशन में किसी आइलैंड पर गई थी। सब लोग एक बोट में थे, पर अचानक उनके बोट का मिस्टीरियसली एक्सीडेंट हो गया। हेइन डूब रही थी, पर सुआन ने उसे बचाने के लिए अपनी जान गंवा दी और उस इंसिडेंट के बाद से ही हेइन की मॉम उसे कभी माफ नहीं कर पाई और हेइन भी तभी से अपने बड़े भाई की मौत के गिल्ट में है। तो हिनवू उसे कहता है कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं थी, पर हेइन कहती है कि मैं उस दिन को कभी नहीं भूल पाती, मुझे ऐसा लगता है कि मैंने अपने भाई की जिंदगी चुराई है। तो हिनवू उसे कंसोल करता है। इसके बाद हिनवू उस टेक शॉप में कॉल करता है, पर उसका फोन नंबर नहीं लगता।
हम देखते हैं कि ओनर ने इस शॉप को परमानेंटली बंद कर दिया था। फ्लैशबैक में हम देखते हैं कि यूनसोंग ने इस ओनर को बहुत सारे पैसे देकर वो मेमोरी कार्ड ले लिया था और इस शहर को छोड़कर जाने के लिए कह दिया था। इधर यूनसोंग चेयरमैन को नेपोलियन की पेंटिंग गिफ्ट करता है। यहाँ बातों बातों में ग्रेस और यूनसोंग ये भी कह देते हैं कि यूनसोंग को क्वींस ग्रुप के राइवल कंपनी से भी ऑफर्स आ रहे हैं। ग्रेस कहती है कि कहीं वो लोग इस डील को चुरा ना ले। जो सुन चेयरमैन थोड़े परेशान दिखते हैं, पर चेयरमैन को एक और झटका मिलता है। वहीं इनके डैड आकर बताते हैं कि हमारे फाइनेंशियल डिपार्टमेंट के हेड ने बहुत सारे पैसों का घोटाला कर दिया है। इसके बारे में क्वींस ग्रुप के राइवल पार्टी को पता चल गया था, तो इस बात का बड़ा इशू बना सकते हैं, जिससे क्वींस ग्रुप का नाम बहुत खराब होगा और इनके जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं शायद इस न्यूज के बाहर आने के बाद इन्वेस्टमेंट तो वापस लेंगे ही, साथ में क्वींस ग्रुप के स्टॉक प्राइस भी बहुत ज्यादा गिर जाएंगे। तो चेयरमैन उस गद्दार को पकड़ने के लिए कहते हैं जिसने ये इन्फॉर्मेशन लीक की है। इधर सियोली गो खेलने के बहाने जानबूझकर उनके टेबल के साइड में लगा हुआ ट्रांसमीटर दिखाती है। इसके बाद तो ग्रैंडपा पूरे घर की छानबीन कराते हैं, इसी के साथ सभी के घरों की छानबीन भी कराते हैं। अब सियोली किससे किस तरह से मिली हुई है ये तो हमें आगे ही पता चलेगा। पर इधर हिनवो के रूम की छानबीन करते हुए उसके टेबल के ड्रॉयर में ही ट्रांसमीटर का रिसीवर मिलता है, जिससे सभी लोग तो हैरान रह जाते हैं। हम देखते हैं कि ये सब कुछ योनसोंग अपने रूम में बैठकर आराम से देख रहा था, क्योंकि उसने जो नेपोलियन की पेंटिंग चेयरमैन को गिफ्ट किया था उसमें कैमरा तो लगे ही हुए थे, साथ ही में बटलर ने हिनवू के रूम में सीक्रेट कैमराज भी लगाए थे, जिससे हमें समझ आता है कि ये सारा प्लान योनसोंग का है और वो हिनवू को इन सब में फंसाना चाहता है। उसी ड्रॉयर में उन्हें एक हार्ड डिस्क भी मिलता है जिसके अंदर क्वींस ग्रुप के फाइनेंशियल हेड की बहुत सारी कॉल रिकॉर्डिंग्स थे। जब वो किसी के कहने पर कंपनी में घोटाला कर रहा था तो उसके घोटाले की पूरी लिस्ट मौजूद थी इस हार्ड डिस्क में। अब ये देखकर तो चेयरमैन को बहुत गुस्सा आता है, क्योंकि उन्हें तो बिलीव हो गया था कि हिनवू ही वो गद्दार है जिसने घोटाले की इन्फॉर्मेशन उनके राइवल कंपनी को दिया होगा। हिनवू पे कोई डाउट तो नहीं करना चाहता था, लेकिन सारे सबूत उसके खिलाफ थे। हेन की मामू से कॉल करके इन सब के बारे में बताती है। इनको तो बिलीव नहीं होता, कहती है हम लोग तो अब्रॉड में है, तो हो सकता है किसी ने छुपकर हिनवू के रूम में वो सब कुछ रख दिया हो ताकि वो हिनवू को फंसा सके, इसलिए पहले सारे सीसीटीवी फुटेज चेक करो कि हमारे रूम में कौन कौन आया और गया, इसलिए बिना प्रूफ के कोई बकवास मत करिए। ये बोलकर वो कॉल काट देती है, फोन स्विच ऑफ कर देती है। इधर हिनवू अपने दोस्त यांग को उस टेक शॉप में भेजता है मेमोरी कार्ड को लाने के लिए, पर उसे पता चलता है कि शॉप तो परमानेंटली बंद हो चुका है। हिनवू कहता है मुझे लगा ही था कि ऐसा कुछ होगा, इसलिए मैंने अपनी कार उसके शॉप के सामने ही पार्क कर रखी थी, क्योंकि उसके शॉप के सामने ही पार्किंग लॉट था। तो वो यांग से उसके कार का डैश कैम फुटेज निकाल के भेजने के लिए कहता है। वो होटल की ओर जाता है। वो आता है तो वो उसे भी तो उसे कहती है कि मेरी फैमिली का कोई भी कॉल करे तो पिक मत करना, उसका भी फोन स्विच ऑफ करवा देती है। रीजन पूछने पर हेन उसे कुछ नहीं बताती। इधर बोमजा को अपने डिटेक्टिव से पता चलता है कि जो सियोली बन के इतने सालों से उनके साथ रह रही है उसका असली नाम था सुनियोंग, जिसने अपना नाम बदलकर सियोली रख लिया था। वो जब चार महीने प्रेग्नेंट थी तब उसे जेल हुआ था और जेल में ही उसका एक बेटा हुआ था, जो सब जानकर बोमजा हैरान होती है। इधर ह्युनवू का रूम चेक करते हुए उन्हें लॉकर भी मिल जाता है, जिसको चेयरमैन खुलवाते हैं, जिसमें उन्हें ह्युनवू का बनाया हुआ डिवोर्स पेपर मिल जाता है, जिसे देखकर चेयरमैन और हेन की मॉम तो बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाती है। इधर हेन के टेस्ट का रिजल्ट कल आने वाला था, इसीलिए वो कहती है कि अभी मुझे बहुत सारे लक की जरूरत है, क्योंकि कल ही पता चलेगा कि मैं ठीक हो सकती हूँ या नहीं। तभी हेन का कबाब खाने का मन होता है तो वो खुद नॉर्मल लोगों की तरह लाइन में लगकर कबाब खाना चाहती थी। तो इनवो कहता है ठीक है तुम लाइन में लगो मैं अभी आता हूँ। कहकर वो भागकर लकी पत्ते बेचने वाले के पास आता है और उसके सारे पत्ते खरीद लेता है। इसको वो एक बुके की तरह बनाकर हेन के लिए लाने लगता है। इधर हेन के घर पे बटलर ग्रेस आग में घी डालने की तरह कहती है कि हिनवो का दोस्त यांग एक डिवोर्स अटॉर्नी है और वो क्वींस ग्रुप के राइवल कंपनी के लॉ फर्म में काम करता है। बस इन दोनों बात को ग्रेस लिंक कर देती है, जिससे ग्रैंडपा को तो फुल भरोसा हो जाता है कि हमारी इन्फॉर्मेशन लीक करने वाला हिनवू ही है और वही हमारी फैमिली को धोखा देना चाहता है, इसलिए वो अभी उन दोनों को कॉल करके बुलाने के लिए कहते हैं। इधर हिनवू भागकर हेन के पास आ रहा था, ब्रिज के पास उसे वो लॉक भी मिल जाता है जो उन्होंने यहाँ तीन साल पहले लगाया था। तो वो उसकी फोटो खींचकर हेइन को दिखाने के लिए आता है। तो इधर हेइन कबाब खरीद कर आ रही थी। ह्युनवू को कॉल करने के लिए फोन ऑन करती है।
है।
तभी उसकी मॉम एंड डैड के कॉल आने लगते हैं, पर हेइन उनके कॉल नहीं उठाती। तभी रोड की दूसरी ओर उसे ह्युनवू दिखता है तो वो रास्ता पार करने के लिए रेड लाइट होने का वेट कर रहा था। तभी हेइन को उसकी मॉम ह्युनवू के डिवोर्स पेपर की फोटो खींचकर भेज देती है।
है।
देखकर हेइन शॉक्ड रह जाती है। रेड लाइट हो जाता है तो ह्युनवू रास्ता पार करके हेइन को इन लकी पत्तों का बुके देने आता है, पर हेइन उसे फेंक के गिरा देती है। ह्युनवू पूछता है क्या हो गया। हेइन जो इस डिवोर्स पेपर को देखकर बहुत ज्यादा टूट चुकी थी, उसे देखकर कहती है कि बताओ ये झूठ है, बोलो इस पे तुम्हारी साइन नहीं है। ह्युनवू जो अब इससे और झूठ नहीं बोलना चाहता था, उसे बता देता है कि हाँ इसे मैंने ही बनाया था, I am sorry, मैं तुम्हें सब कुछ सच बताने वाला था।
था।
पर हेइन और कुछ नहीं सुनना चाहती थी। वो ये सुनकर बहुत ज्यादा टूट चुकी थी। इसी के साथ एपिसोड का एंड यहीं पर होता है। पर एपिलॉग में हम देखते हैं कि चार साल पहले ह्युनवू ने हेइन को बताया था कि वो उसे लाइक करता है।
जब
बाहर बारिश हो रही थी तो वो उसे छाता देकर खुद भीगता हुआ चला गया था। हेइन जो अपने कार में बैठकर बस उसी के बारे में सोच रही थी, तभी वो बस स्टैंड में ह्युनवू को देखती है। उसे दूर से देखकर वो बहुत ज्यादा खुश हुई थी। तो वो ड्राइवर को कार स्लो चलाने के लिए कहती है कि वो ह्युनवू को देख सके, पर कुछ देर में ही वो बस स्टैंड से आगे निकल जाती है।
है।
तो वो ड्राइवर से कहकर वापस से यू टर्न मारने के लिए कहती है। तो वो फिर से ह्युनवू को देखने के लिए थोड़ी दूर से उसे देखने लग जाती है।
है।
ह्युनवू बस में चढ़ जाता है तो हेइन ड्राइवर को बस के साथ ही चलाने के लिए कहती है और पूरे रास्ते वो ह्युनवू को ही देखते हुए जा रही थी। यानी हेइन ने जिसे बस में देखा था वो ह्युनवू था और ह्युनवू ही उसका पहला प्यार था। तो इसी के साथ इस एपिसोड का एपिलॉग यहीं पे खत्म होता है। तो अब आगे इन दोनों का क्या होगा, सियोली की सच्चाई सभी को पता चलेगी या नहीं, क्योंकि बॉम्जा की बातों पर कोई भरोसा तो नहीं करता। और सियोली किसके साथ मिली हुई है, उसका जेल में पैदा हुआ बच्चा कौन है, ये सब हमें अगले एपिसोड्स में पता चलेंगे, जो कि आने वाले सैटरडे संडे को रिलीज होगा। इसीलिए आगे की कहानी जानने के लिए हमें थोड़ा और वेट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक ऑनगोइंग ड्रामा है। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो do subscribe and hit the bell icon. जल्दी ही मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए take care and bye bye.